Hello student, this is your next lecture of Animal Kingdom. But lecture start करने से पहले जो अभी तक आपके किंगडम जो फाइलाज कंप्लीट हो चुके हैं उन फाइला के रिगार्डिंग अभी किसी भी स्टूडेंट को अगर कोई डाउट्स हैं तो वो आप ड्रॉप कर सकते हैं। आज स्टार्टिंग के अंदर कुछ डाउट सेशन ले रहा हूँ, लगभग फाइव टू टेन मिनट्स से चलेगा, फिर फर्दर अपने प्रॉपर अपनी क्लास जो है वो स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर आज आपको पढ़ना है। होप सो Mollusca हो जाएगा आपका पूरा complete. After that echinodermates and hemichordates. Invertebrates जो हैं वो आपके कहाँ तक हैं? हेमिकोडेट्स तक हैं। हेमिकोडेट्स जो है वो कनेक्टिंग लिंक, हेमिकोडेट्स के कुछ मेंबर्स जो हैं वो वर्टिब्रेट्स एंड इनवर्टिब्रेट्स के एज एंड कनेक्टिंग लिंक की तरह कंसीडर होते हैं, तो उसके बारे में अपने जो है डिस्कस करेंगे। बट स्टिल अगर आपके डाउट्स हैं कुछ तो आप पहले पूछ सकते हैं आज। तो अपने जो अभी तक आपने पढ़ा है, चाहे पोरीफेरा हो, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, यहाँ तक जो है आपको एनसीईआरटी की line to line, word to word अच्छे से आपको पढ़ना है, क्योंकि देखो इनके अंदर जो एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं वो एग्जाम्पल्स ईजीली जो है वो याद नहीं होंगे। लंबे टाइम तक उनको याद रखने के लिए बार बार आपको उन एग्जाम्पल्स को रिवाइज करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि एक दिन के अंदर आप सारे एग्जाम्पल्स याद रख लेंगे, उनको आप अच्छे से लिखें। इंडिविजुअल जो है फाइला, हर एक फाइला के अंदर जो आपको एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं क्लास वाइज लिखना चाहें क्लास वाइज लिखें, अदरवाइज मैं तो सजेस्ट करूँगा आप डायरेक्टली पहले आपको सारे एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए और फिर फर्दर एग्जाम्पल के बाद उनकी पर्टिकुलर क्लास अगर आप देखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि एट the end आपके पास आएगा क्वेश्चन तो डायरेक्टली किससे, आपके एग्जाम्पल से ही। क्लासेस जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं पूछी जा सकती है, नहीं पूछी जाती है। जितने भी आप एग्जाम आप लास्ट टेन ईयर के आप देखेंगे स्ट्रेट फॉरवर्ड क्लासेस जो है यहाँ से नहीं आती है। बट जब क्वेश्चन आता है तो क्लासेस का कुछ एक पर्टिकुलर कैरेक्टर लाइक क्लाइटेलम वाला जो कल कैरेक्टर आपको बताया था, या पैरापोडिया, सिटी, उन बेसिस पे जो है वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी वजह से थोड़ा सा आपको डिफाइन किया जाता है कि ये अलग अलग जो मेंबर्स दिए हुए हैं वो क्यों दिए हुए हैं। तो आप ड्रॉप कर सकते हैं अपने डाउट, अगर कोई अगर आपको डाउट है तो, अदरवाइज अपने स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। अराउंड थर्टी के अराउंड जो स्टूडेंट्स हैं स्टिल अभी हैं। आप देखिए, आप चैनल को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हाँ जी, आपके डाउट्स हैं तो आप वन बाय वन अपने डाउट्स ड्रॉप करें। Sir, what is the type of respiration in found in the coelenterates? Type of respiration through body surface इसके अंदर रेस्पिरेशन होता है, थ्रू बॉडी सरफेस ही रेस्पिरेशन होता है। सिंपल डिफ्यूजन, सिंपल डिफ्यूजन देखने को मिलता है। बॉडी सरफेस पे जो सेल्स होती है डायरेक्टली गैसेस एक्सचेंज होता है सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू। कोई ऐसा स्पेसिफिक जो है टाइप आपको देखने को नहीं मिलेगा इन सीलेंट्रेट्स। प्रांशु नमन ने ये क्वेश्चन पूछा है। Next, any other student?
क्लाइटेलम समझाइए सर। सोचिए क्लाइटेलम की जब मैं बात करता हूँ, लाइक मान लीजिए एक अर्थवॉर्म है, अर्थवॉर्म का फर्स्ट, इसके अर्थवॉर्म के अंदर ये रिंग्स प्रेजेंट है, ये इसका माउथ, इसके अंदर prostomium, peristomium, prostomium, sensory structure है पूरा कंप्लीट। जब आप अर्थवॉर्म को बनाते हैं तो इस तरीके से आपको रिंग स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे। मान लीजिए पूरा कंप्लीट अराउंड 100 टू 120 इसके अंदर सेगमेंट्स प्रेजेंट है। इसके अंदर जो सेगमेंट नंबर 14, 15 एंड 16 होता है, सेगमेंट नंबर 14, आफ्टर दैट 15 और फिर फर्दर 16, 14, 15 एंड 16 नंबर जो सेगमेंट है, यहाँ पर सेल्स जो होती हैं कुछ अलग से यहाँ पे कुछ प्रेजेंट नहीं है कि अलग से क्लाइटेलम आ गए। यहाँ की सेल्स जो होती हैं उनका सिक्रेटरी फंक्शन होता है, ग्लैंडुलर एंड जो है सिलिएटरी सेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। ग्लैंडुलर सेल्स, ग्लैंडुलर सेल्स हैं, इनका सिक्रीशन फंक्शन है। क्या फंक्शन है? सिक्रीशन। और सिक्रीशन के अंदर एक जेली लाइक सब्सटेंस ये सिक्रेट करती है, जिससे यहाँ पर एक सब्सटेंस सिक्रेट करेगी, और यही सब्सटेंस क्या है फ्यूचर के अंदर कोकून किसकी फॉर्मेशन करता है? कोकून की फॉर्मेशन। कोकून क्या होता है? लाइक अब सोचिए ये अर्थवॉर्म जो है, जो ये जेल लाइक सब्सटेंस है, होता क्या है प्रॉपर आपको अगर बता देता हूँ। इसका जो सेगमेंट नंबर 14 है, सेगमेंट नंबर 14, मान लीजिए एक अर्थवॉर्म है, अर्थवॉर्म का ये डोर्सल साइड, ये इसका वेंट्रल साइड, और ये आप वॉच देख रहे हैं ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है, ये मान लीजिए इसके क्लाइटेलम को रिप्रेजेंट कर रही है। तो क्लाइटेलम एक जेली लाइक सब्सटेंस यहाँ सिक्रेट करता है, ठीक है। और जहां क्लाइटेलम प्रेजेंट है उसके अंदर यहाँ पे लोअर साइड के अंदर यहाँ पे फीमेल गोनोपोर प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है? फीमेल गोनोपोर। और 18 नंबर सेगमेंट के अंदर वेंट्रोलेटरल साइड में मेल गोनोपोर प्रेजेंट होते हैं। अब जो जेली लाइक सब्सटेंस मान लीजिए ये रहा, अब जैसे ही ये फीमेल गोनोपोर से एग इसके अंदर आ जाते हैं, ये बैक साइड के अंदर क्या करता है, मूव करता है। मूव करने के बाद ये देखें जेली लाइक सब्सटेंस जो यहाँ की सेल्स ने सिक्रीट किया था, वो जेली लाइक सब्सटेंस जो है अब धीरे धीरे अर्थवॉर्म उससे बाहर की तरफ निकल रहा है, ठीक है। अब आपके पास ये जेल लाइक सब्सटेंस बाहर जो आपको देखने को मिलेगा, इसके अंदर क्या है, एग्स हैं। आप देखें ये 14 नंबर सेगमेंट जो होता है, ये 14, 15 एंड 16 यहाँ से जेल लाइक सब्सटेंस सिक्रीट होगा। सिक्रीट होने के बाद यहाँ जो पोर प्रेजेंट है 14 नंबर में, उस पोर से एग यहाँ पे क्या कर दिए जाएंगे, ले डाउन कर दिए जाएंगे। फिर धीरे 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 ये क्या होगा, एग का मतलब ओवम, अनफर्टिलाइज एग की बात कर रहा हूं मैं। फिर धीरे धीरे बैक के अंदर जब मूव करता है तो यहाँ पे सिक्स से लेकर के सिक्स से लेकर के 9 नंबर सेगमेंट के अंदर स्पर्मेथीका प्रेजेंट होते हैं, in which sperms are stored. Sperms जो होते हैं उनके अंदर स्टोर रहते हैं। जैसे जैसे ये बाहर की तरफ निकलता है जेल लाइक सब्सटेंस, मतलब मूव करता है पीछे की तरफ अर्थवॉर्म, तो इसके अंदर क्या कर दिए जाते हैं, मेल गैमेट्स भी फर्दर छोड़ दिए जाते हैं। और जब ये पूरा कोकून बाहर की तरफ आ जाता है तो male gamete and female gamete दोनों आपस में फ्यूज होकर के जायगोट की फॉर्मेशन करते हैं। इंपॉर्टेंट है क्लाइटेलम, इसी बेसिस पे इसकी बॉडी को डिवाइडेड किया है, pre clitellar region, post clitellar region and clitellar region. तो ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। बेसिक है क्लाइटेलम एज सच, यहाँ की सेल्स जो होती हैं वो ग्लैंडुलर सेल्स के लिए यूज होता है। ये लीच के अंदर आपको देखने को मिलेगा, जोंक के अंदर, और आपका जो है अर्थवॉर्म उसमें देखने को मिलता है, ठीक है।
आफ्टर दैट, uh, रेस्पिरेशन हो गया है, क्लाइटेलम हो गया है। व्हाट इज ओमेटीडियम? ओमेटीडियम आई, आपने अगर, अ, जनरल में बात करूंगा, अगर मक्खी मूवी अगर आपने देखी हो तो उसके अंदर जो पूरा कंप्लीट कंपाउंड आई जो होता है उसके छोटे-छोटे सेगमेंट्स, एक कंपाउंड आई जो एक मतलब आई जो छोटे-छोटे सेगमेंट से मिलकर के बना हुआ। अगर मान लीजिए मैं, अ, कोई पिक्चर देख रहा हूँ या फिर कोई मान लीजिए इंसेक्ट को मैं देख रहा हूँ, तो इंसेक्ट के अलग-अलग पार्ट्स की पिक्चर जो है पहले छोटे-छोटे पॉइंट्स पे बनेगी। लाइक ये पूरा कंप्लीट कंपाउंड आई है, इसके अंदर इस तरीके से नंबर ऑफ सेगमेंट्स आपको देखने को मिलते हैं। इस एक सिंगल सेगमेंट के अंदर मान लीजिए यहाँ पर कोई इंसेक्ट प्रेजेंट है, ठीक है, इस, इस, इन, इस इंसेक्ट की जो है, इस, इस इंसेक्ट को एनालाइज करें तो छोटे-छोटे इसका हाफ पार्ट यहाँ, हाफ पार्ट यहाँ, यहाँ हाफ पार्ट यहाँ, हाफ पार्ट यहाँ, ये सिंगल को बोलते हैं ओमेटीडियम। पूरा कंप्लीट क्या है? ओमेटीडिया। अराउंड 2000 ओमेटीडियम मिलकर के एक ओमेटीडिया की फॉर्मेशन करते हैं। This is consider as an compound eye. क्या बोलते हैं इसको? कंपाउंड आई। और कंपाउंड आई में इंडिविजुअल जो ओमेटीडियम है इसके पूरी कंप्लीट की पिक्चर नहीं बनाता है, इसके छोटे-छोटे सेगमेंट की पिक्चर बनाता है जो बैक में जाकर के पूरी कंबाइंड होकर के आपको यहाँ पे एनालाइज क्या होगा, वो पूरा कंप्लीट इंसेक्ट जिसको आप अच्छे से देख रहे हैं वो कब एनालाइज होगा, हर एक पे इसकी छोटी-छोटी जो है पिक्चर्स बनेगी एंड सिंगल जो सेगमेंट यहाँ पे प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं ओमेटीडियम। ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। Next sir, what is the name of larva in Ctenophora? Cydippid larva आपको बताया था, उनके अंदर सीडीपिड लार्वा देखने को मिलता है, सीडीपिड लार्वा देखने को मिला है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है, हर्माफ्रोडाइट कंडीशन प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट संस्कृति का साना, sir how much syllabus of this chapter will ask in the test? Test के अंदर बेटा आपका जो है इन्वर्टिब्रेट्स पूरे कंप्लीट आएंगे, जिसमें Mollusca, Echinodermata and Hemichordata, till Hemichordata तक जो है आपका पूरा कंप्लीट आएगा। हेमिकोर्डेटा जो आज अपने Mollusca, I think Mollusca Echinodermata दोनों कंप्लीट हो जाएंगे, या फिर Mollusca पढ़ते हैं तो कल आप Echinodermata और हेमिकोर्डेटा पढ़ लेंगे पूरा कंप्लीट। वो देखते हैं जैसा भी रहेगा आपके डाउट्स के अकॉर्डिंग है। पहले डाउट्स क्लियर होने बहुत ज़्यादा जरूरी है, इसी वजह से सबसे पहले मैं आपसे जो है डाउट डिस्कस कर रहा हूँ। वन बाय वन जो है क्विक अपने डाउट्स जो है वो आप ड्रॉप कर सकते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट इसके अंदर सर हाउ मच सिलेबस आपको बता दिया। Sir I am facing problem in understanding diagrams of diagram of Sycon. Sycon का जो डायग्राम मैंने दोनों तरीके से आपको स्लाइड में भी शो किया था, इवन बोर्ड पे भी बनाया था, तो उन दोनों डायग्राम को आप अच्छे से देखें। बाहर की जो लेयर होती है उसको बोलते हैं कोएनोडर्म, सॉरी पिनेकोडर्म, और इनर साइड की जो लेयर प्रेजेंट होती है उसको बोलते हैं कोएनोडर्म, जहाँ पे कोएनोसाइट सेल प्रेजेंट होती है। उनके बीच में number of undifferentiated cells present होती है, पोर्स प्रेजेंट होते हैं, and each and every pore is known as ostium. पूरे कंप्लीट को ओस्टिया और अपर साइड में ओस्कुलम, जिससे वाटर बाहर की तरफ रिलीज होता है। वाटर कैनाल सिस्टम इनके अंदर देखने को मिलता है। ईजी डायग्राम है, बॉडी के अंदर एक्टोडर्म और एंडोडर्म दो ही लेयर देखने को मिलती है।
And after that sir where is the osculum present in Euspongia? Use देखो हर जितने भी, अ, एनिमल हैं उन एनिमल के अंदर फिक्स शेप नहीं है। देखो रेगुलर अगर शेप होती तो मैं इसके अंदर क्या बोलता, सिमेट्री। यूस्पोंजिया डेमोस्पोंजिया का मेंबर है, लास्ट क्लास जो आपको पता है, लास्ट क्लास जो है जिसके अंदर, अ, स्पिक्यूल्स एंड स्पॉन्जिन फाइबर्स आपको देखने को मिलते हैं, सिलिशियस स्पिक्यूल्स, उनके अंदर फिक्स्ड, अगर फिक्स्ड होता तो मैं उसके अंदर सिमेट्री बता देता ना कि एक पूरा इस तरीके से है उसके अंदर रेडियल सिमेट्री प्रेजेंट है। मैं क्या बोलता हूँ उसके अंदर एसिमेट्रिकल है, कोई फिक्स सिमेट्री नहीं है तो रैंडम प्रेजेंट होगा। ऐसा नहीं है कि आप बता सकते हो कि यहीं प्रेजेंट होगा, अगर आप फिक्स कर देते तो उसके अंदर सिमेट्री भी बता सकते थे। Next, sir the term Malpighian tubule means, Malpighian tubules ये होती है, लाइक अगर मैं बात करता हूँ एलिमेंट्री कैनाल है, इसमें पूरा ये क्रॉप आ गया, क्रॉप के बाद गिजर्ड, गिजर्ड के बाद foregut, midgut and hindgut. Hindgut के अंदर मान लीजिए ये क्या है, रेक्टम और एनस। अब होता क्या है, ये फोरगट है इसका, ये मिडगट है और ये क्या है, हिंडगट है। ये मैंने एलिमेंट्री कैनाल बनाई है एक रफ, ठीक है। अब मिडगट एंड हाइंडगट पे यहाँ पे छोटे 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 जो है एक्स्ट्रा के अंदर एक्सटेंशंस प्रेजेंट होते हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होती है, अराउंड 100 टू 150, 100 टू 150 ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है जो इसके पूरे सिलोम में फैली रहती है। पूरे सिलोम मतलब पूरा जो इसका, अ, बॉडी जो है उस बॉडी के अंदर ये मैंने क्या बनाया है, एक जो है आप समझ सकते हैं कॉकरोच की स्ट्रक्चर, कॉकरोच को कट कर दिया मैंने <laughs> इस तरीके से। <coughs> इंसेक्ट है, मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स मिलेंगे। ये मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स सिलोमिक फ्लूइड से क्या करती है, एक्सक्रीटरी मैटर को एब्जॉर्ब करती है, ठीक है, एक्सक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है और डायरेक्टली सिलोमिक फ्लूइड से उसको एब्जॉर्ब कर करके कहाँ पुट करती है, हाइंड गट के अंदर, और रेक्टम के थ्रू फर्दर बाहर की तरफ क्या कर दिया जाता है, एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है। मेलपीजियन ट्यूब्यूल एक्सक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है और प्रेजेंट होती है इंसेक्ट के अंदर, तो आपको अच्छे से ये पता होना चाहिए। After that Kunal sir, what is the function of gas, gas gland in, uh, Physalia? आपको मैं बता दूं वो फ्लोटिंग गैस ग्लैंड जो होती है वो फर्दर फ्लोटिंग, छोटे छोटे इनके अंदर नम, एक नहीं है, नंबर ऑफ आपको ग्लैंड्स देखने को मिलेगी जिसके अंदर, अ, उसकी एक ये बोल सकते हैं बायोन्सी बनी रहे उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ऐसे जब मूव करता है पूरा Physalia. Next, what is the mean by statocyst? Statocyst balancing organ, जैसे अपनी बॉडी के अंदर ईयर जो होता है अपनी बैलेंसिंग की फॉर्म, बॉडी के टू डी एंड थ्री डी दोनों बैलेंसिंग के लिए होता है, वैसे ही अगर इंसेक्ट जो होते हैं वो जब फ्लाई कर रहे होते हैं तो उनके अंदर स्टेटोसिस्ट बैक साइड के अंदर, स्टेटोसिस्ट एंड हॉल्टर्स दोनों ही आई के बैक साइड के अंदर यहाँ पर और आई के बैक साइड में, और एक इनके अंदर जो इनके प्रोथ मीजोथोरेक्स एंड मेटाथोरेक्स है उनके अंदर जो पोर प्रेजेंट होते हैं वहां पर हॉल्टर्स प्रेजेंट होते हैं। इंटरनल स्ट्रक्चर है जो उसकी बैलेंसिंग, बैलेंसिंग <coughs> के लिए क्या होती है, रिस्पॉन्सिबल होती है।
What is the function of collar cells other than movement of water with help of flagella? Collar cells बताया था, कोएनोसाइट्स, इंट्रासेलुलर डाइजेशन कोएनोसाइट्स के अंदर ही तो होता है। वो फूड को क्या करती है, इंटेक करती है और intracellular digestion in poriferans. Next sir, why Ctenophora show bioluminescence? क्योंकि उनके अंदर ल्यूसीफेरेज एंजाइम होता है। इन डिटेल इनकी बायोकेमिस्ट्री में अगर जाएंगे तो ल्यूसीफेरेज एंजाइम होता है, वो एक प्रोटीन का कन्वर्जन है, एक प्रोटीन को दूसरे प्रोटीन में कन्वर्ट करता है। ल्यूसीफेरेज एंजाइम का नाम बोल रहा हूँ, bioluminescence is due to the luciferase. उनमें एक एंजाइम प्रेजेंट होता है, enzyme, enzyme in the sense मतलब प्रोटीन प्रेजेंट होता है, उस प्रोटीन की कन्वर्जन से, कन्वर्जन से वो ल्यूमिनेसेंस जो है फर्दर डेवलप होती है, और ये सी की सरफेस पे आपको देखने को मिलते हैं generally. Sir what is phagocytosis? Phagocytosis eating, like एक सेल है, ये एक, एक सेल है, इस सेल के अंदर ये स्टार्टिंग के अंदर यहाँ पे एक फूड पार्टिकल प्रेजेंट है, उसको ईट करना, इसको बोलते हैं फैगोसाइटोसिस। फिर फर्दर यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन दोबारा से डेवलप हो जाती है, इनर साइड की प्लाज्मा मेम्ब्रेन अलग हुई और आपका फूड पार्टिकल इनर साइड के अंदर आ गया, फैगोसाइटोसिस। बट फैगोसाइटोसिस वर्ड जो होता है, एंडोसाइटोसिस खुद कुछ ईट करने के लिए होता है और फैगोसाइटोसिस होता है पैथोजेंस को ईट करने के लिए, तो फैगोसाइटोसिस उसके लिए वर्ड यूज करते हैं। दोनों सेम ही प्रोसेस है। Sir what is the mean by flame cells and their function different all the time? No, flame cells is present in Platyhelminthes और ये बॉडी के ऑस्मोरेगुलेशन के अंदर और एक्सक्रीशन के अंदर हेल्प करती है। Flame cells Platyhelminthes and as well as in Cephalochordata, Cephalochordata के अंदर भी देखने को मिलेगी। Next sir please explain metamerism again. Metamerism and what is the meaning by polymorphism. Polymorphism का मीनिंग मैं पहले बता देता हूं कि एक ही जो एनिमल है एक से ज़्यादा बॉडी फॉर्म्स उसकी देखने को मिले, एक ही एक से ज़्यादा फॉर्म्स के अंदर वो अगर आपको विजुअलाइज होता है तो उसको बोलते हैं <clears throat> पॉलीमॉर्फिज्म। पॉलीमॉर्फिज्म बाहर से आप देख करके बता सकते हो कि मेल है क्या फीमेल है, उसको बोलते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। बाहर से आप देख करके बता सकते हो कि ये पॉलिप है कि मेड्यूसा है, दैट इज पॉलीमॉर्फिज्म। आप कॉकरोच को बाहर से देख कर <coughs> देख करके बता सकते हैं कि मेल कॉकरोच है फीमेल कॉकरोच है, दैट इज पॉलीमॉर्फिज्म। तो ये इसके अंदर पॉलीमॉर्फिज्म का मीनिंग है कि बाहर से देख करके आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं मेल फीमेल को या फिर किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर को, दैट इज पॉलीमॉर्फिज्म। एक ही ऑर्गेनिज्म की टू लाइफ फॉर्म्स को या फिर मेल एंड फीमेल को, दिस इज पॉलीमॉर्फिज्म। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा है मेटामेरिक सेगमेंटेशन। मेटामेरिक सेगमेंटेशन होता है कि पूरे रिंग, मान लीजिए जैसे ये मार्कर आप देख रहे हैं अच्छे से, ठीक है, इसके अंदर एक पूरा कंप्लीट ये रिंग, फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूँ नेक्स्ट, इसकी बॉडी के अंदर फिर से एक रिंग प्रेजेंट है, फिर से एक पूरा कंप्लीट रिंग, तो ऐसे देख सकते हैं आप, अगर ये आपको एनालाइज हो रहा हो, एक पूरा रिंग, फिर रिंग, फिर रिंग, इंडिविजुअल क्या कर सकते हो आप, इनको अलग कर सकते हो, ठीक है। कुछ एनिमल्स के अंदर तो प्रॉपर ये अलग अलग हो जाते हैं, लाइक मेटामेरिक सेगमेंटेशन प्रॉपर मिलता है एनिलिड्स के अंदर, बाकी के अंदर ये आपस में मर्ज हो जाते हैं। आपस में मर्ज होने के बाद अब उनको बाहर से तो देख सकते हो कि हल्का फुल्का डिफरेंस है, बट इंटरनली तो उनके अंदर डिफरेंस रहता ही रहता है। बाहर से आप देख करके बता सकते थोड़ा सा डिफरेंस है, तो जरूरी नहीं है कि मेटामेरिक सेगमेंट वाले जो आप हर एक के अंदर आप रिंग्स अलग कर सकें, सिर्फ वो एनिलिड्स के अंदर ही प्रॉपर आपको देखने को मिलता है। इसी वजह से बेस्ट वेल डेवलप होते हैं इंटरनल और external metameric segmentation.
So what is ganglia? Ayushi Sharma, I think आपके डाउट्स क्लियर हो रहे होंगे। गैंग्लिया, गैंग्लिया आप देखें, लाइक मैंने एक इंसेक्ट जो है, फिर से मैं एक वही इंसेक्ट जो है बना रहा हूं, इसके अंदर छोटे-छोटे ये सेगमेंट्स प्रेजेंट है और बॉटम के अंदर अगर आप देखें, बॉटम के अंदर यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, गैंग्लियाज प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है, गैंग्लियाज। अब अगर मैं इसको कट करके और यहां से देख रहा हूं, आप यहां खड़े हैं, ऊपर से इसको देख रहे हैं, दिख रहे हैं आप कैसे इसको देख रहे हैं, तो आपको क्या दिखेगा, आप ऊपर से इसको देख रहे हो तो मैं इसको, इसको उठा करके ऐसे रख रहा हूं, दोबारा से देख लें, ये ऐसे है, इसको उठा करके मैंने ऐसे सीधा किया है, तो ये इसका हेड वाला पार्ट, फिर फर्दर इसके थोरेक्स वाला पार्ट और फिर फर्दर इसके एब्डोमेन वाला पार्ट, ये सेगमेंट्स इसके अंदर थे, ठीक है, ये इसका हेड वाला पार्ट। यहाँ पे एक ये डॉट्स बना रहा हूं मैं, दिख रहे हैं आपको, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आप ढंग से देखें, ठीक है। मैंने क्या किया, इसको कट किया, कट करने के बाद जो है उसको उठा करके यहाँ पे आपको शो किया है, ठीक है। पहले मैंने इसको कट किया, कट करने के बाद इसको उठाया, उठाने के बाद यहाँ पे शो किया। अब ये आपको दिख रहे हैं, ये क्या है, नर्व्स, नंबर ऑफ जो सेल्स हैं, नर्व सेल्स यहाँ पे इकट्ठी हो गई हैं और यहाँ से छोटे-छोटे जो उनके फाइबर्स है, प्रोसेसेस जो है वो बाहर की तरफ निकल रहे हैं। देखें ये प्रोसेसेस जो है कलर्ड बना देता हूं मैं, और ये अपर साइड के अंदर यहाँ आकर के एक रिंग की फॉर्मेशन करते हैं, ये इस ब्रेन की तरह कंसीडर होता है, ये आपस में अटैच होती हैं। ये वेंट्रल साइड है, आपको पता है ये कौन सी साइड है इसकी, वेंट्रल साइड। ये किस क्या है इसकी, डोर्सल साइड। वेंट्रल साइड के अंदर डबल सॉलिड नर्व कॉर्ड जो होती है इनके अंदर प्रेजेंट होती है, और ये नर्व कॉर्ड जो होती है वो गैंग्लिया से attach. Each and every segment have a single ganglia, दिख रहे हैं आपको गैंग्लिया, जरूरी नहीं है सभी के अंदर हो, मोस्ट ऑफ के अंदर हर एक सेगमेंट के अंदर आपको गैंग्लियाज देखने को मिलते हैं। और यहाँ से ये दिख रहे हैं छोटे छोटे फाइबर्स जो पूरी कंप्लीट यहाँ पे आसपास प्रेजेंट विसल ऑर्गन्स को रेगुलेट करेंगे, उनकी वर्किंग को रेगुलेट कर देंगे। This node is known as ganglias, क्या बोलते हैं, गैंग्लिया। आई थिंक ये समझ आया होगा आपको। Sir monoecious means two sexes present in one organism. Yes, misnomer है ये। मोनोशियस का मीनिंग होता है कि मोनोशियस मीनिंग बाइसेक्सुअल, कि एक सिंगल ऑर्गेनिज्म के अंदर male and female reproductive organs both are present. और बट डायोशियस का मीनिंग होता है यूनिसेक्सुअल, जिसके अंदर male and female both are separate, दोनों अलग-अलग होते हैं। तो मिसनोमर है ये। सर नर्वस सिस्टम हर एनिमल में प्रेजेंट है इन एनी फॉर्म, डेवलप और लेस डेवलप? नो, आपके पोरीफेरेंस के अंदर नर्वस सिस्टम एब्सेंट है टोटली। सिलेंट्रेट से नर्व नेट स्टार्ट होता है। सबसे पहले जो नर्व सेंसिंग जो है वो सिलेंट्रेट्स के अंदर ही देखी गई थी, क्योंकि आपको भी पता है सेल एग्रीगेट बॉडी प्लान होता है पोरीफेरेंस के अंदर। इंडिविजुअल सेल जो होती हैं वो इकट्ठी होकर के, नंबर ऑफ सेल्स इकट्ठी होकर के एक ऑर्गेनिज्म की फॉर्मेशन कर रही हैं। उनके अंदर सेंसिंग के लिए कोई कॉमन जो है स्ट्रक्चर प्रेजेंट नहीं होती है। But in case of coelenterates एक कॉमन जो है लाइनिंग प्रेजेंट होती है उनकी आउटर लेयर के जस्ट नीचे नॉन पोलर न्यूरॉन्स की। तो वहां पर आपको जो है नर्व नेट देखने को मिलता है। फर्स्टली आपको सिलेंट्रेट्स के अंदर देखने को मिला, उसके बाद धीरे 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 डेवलप होता जाएगा नर्वस सिस्टम। और आपको बताता हूँ इनवर्टिब्रेट्स के अंदर इतना वेल डेवलप नहीं होता है, सिर्फ रिंग तक जो है लिमिटेड रहता है, रिंग की फॉर्मेशन हो जाती है ब्रेन। आप प्रॉपर ब्रेन नहीं बोल सकते हो, रिंग इज जो यहाँ पे रिंग है वही इसके ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। और सर पॉलीमॉर्फिज्म और डाइमॉर्फिज्म में डिफरेंस है। पॉलीमॉर्फिज्म एक से ज्यादा form, dimorphism two forms only, सीधी सी बात है। डाइमॉर्फिज्म का मीनिंग सेक्सुअली डाइमॉर्फिज्म, मेल और फीमेल। अगर मैं वो वर्ड बोल रहा हूँ सेक्सुअली डाइमॉर्फिज्म मतलब मेल एंड फीमेल, बाहर से देख करके बता सकते हैं, डाइमॉर्फिज्म डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। पॉलीमॉर्फिज्म एक से ज्यादा इसकी बॉडी फॉर्म्स अगर प्रेजेंट हो उसको पॉलीमॉर्फिज्म वर्ड यूज करते हैं। पॉलीमॉर्फिक देखो, dimorphic is a polymorphic, but polymorphic जो होता है उसके अंदर ट्रिपल जो है तीन फॉर्म या फोर फाइव कितनी भी बॉडी फॉर्म्स देखने को मिलती है। इस वजह से सिंगल के अलावा जो भी होता है उसको पॉलीमॉर्फिक बोल सकते हैं। और स्पेसिफिकली आपको बताना है तो डाइमॉर्फिक टू के लिए यूज होता है। After that sir, why is Ctenophora also known as comb jellies? Comb jellies and what is the meaning by comb jellies? Comb jellies उनके अंदर जो कॉम्ब प्लेट्स, देखो जैसे कॉम्ब जो होता है उसमें जो इस तरीके से बाहर की तरफ आपको एक्सटेंशन देखने को मिलते हैं, जो उसके अंदर एट कॉम्ब प्लेट्स आपको देखने को मिलती है। ये स्ट्रक्चर आपने देखी होगी, इसके अंदर मैंने यहाँ पे ये प्लेट्स बनाई थी। ये प्लेट्स देखने में आपको ऐसी दिख रही है, अगर मैं सिंगल प्लेट को बाहर निकाल के एनालाइज करवाऊं तो इनके अंदर ऐसे इस तरीके से आपको लाइनिंग देखने को मिलेगी। समझ आ रही है बात? जो कॉम्ब लाइक होती है इसी वजह से इनको क्या बोलते हैं, और ये क्या होता है ट्रांसपेरेंट होता है, तो इसी वजह से इनको कॉम्ब जेलीज बोला जाता है, ठीक है। डिफरेंस बिटवीन जतिन नैनानी, आगे कुछ नहीं लिखा है। Sir what is the hermaphrodite? Hermaphrodite is equal to the monoecious, male and female दोनों एक में ही प्रेजेंट होते हैं। Next, difference between monoecious and hermaphrodite, they both are bisexual. Yes, both are bisexual. In Platyhelminthes, indirect development is found, but in the planaria, no larval stages can be seen, and it is also a part of Platyhelminthes. So how can consider Platyhelminthes as indirect development? आप देखें मैंने थ्री क्लासेस उसके बनाई थी, टर्बिलेरिया, टिमेटोडा एंड सिस्टोडा, जिसमें से थर्टी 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 परसेंट अगर मैं मान के चलूँ तो फर्स्ट वाले के अंदर लार्वा नहीं है, बाकी दोनों में लार्वा है। तो पूरी क्लास को जब रिप्रेजेंट करते हो आप डायरेक्टली बोल सकते हो कि इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है। वहां पे ये लिखना चाहिए कि डायरेक्ट डेवलपमेंट इज डायरेक्ट और मे बी इनडायरेक्ट। अगर ऐसा आपके पास आता है तो सबसे बेस्ट ऑप्शन वो होगा, पर ऐसा ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि आपकी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही आपको जाना पड़ेगा। उसके अंदर तो ये भी नहीं बताया कि प्लेन एरिया के अंदर लार्वल स्टेज होती ही नहीं है। ये तो मैंने आपको बता दिया है कि वहाँ पर एलिमेंट्री कैनाल जो है, अगर मैं फर्स्ट की बाकी दोनों की बात करूँ, मतलब लास्ट वाले की बात करूँ तो एलिमेंट्री कैनाल नहीं है, फर्स्ट दोनों में एलिमेंट्री कैनाल स्टिल प्रेजेंट होती है, हुक सकर फर्स्ट के अंदर नहीं है, वो आपके लिए एक्स्ट्रा के अंदर है ताकि आपको प्लेन एरिया के बारे में सब कुछ पता हो। अगर मैं सिर्फ प्लेन एरिया आपको एग्जाम्पल लिखवा करके छोड़ देता तो दस दिन बाद वो प्लेन एरिया भी भूल जाते। अब इतना तो याद रहेगा कि जब उसके करेक्टर बताएं तो एटलीस्ट प्लेन एरिया तक तो याद रख पाएंगे जो इंपॉर्टेंट है।
Next sir, which organism is responsible for the brain fever? Brain fever जो है, एक स्टूडेंट ने इसका डाउट भी ड्रॉप किया था, मैं आपको बताता हूँ। मैंने उसको इस वजह से नहीं बताया, लाइक एनसेफेलाइटिस है, आपको मैं बताता हूँ, ये नहीं है कि ब्रेन फीवर के बारे में पूरी जितनी डिटेल स्टडी आपको चाहिए मैं पूरी आपको बता दूँगा, बट वो आपके सिलेबस के अंदर नहीं है, किसी भी तरीके से कोई रिलेशन नहीं है उसका। एनसेफेलाइटिस, हर्पिस सिम्प्लेक्स जो वायरस होता है वो भी एनसेफेलाइटिस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, ब्रेन फीवर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। मैंने इस वजह से उसको बताना आपको सही नहीं समझा क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है। एक्स्ट्रा के अंदर ज्ञान जो लेना है वो जब आपका NEET में सिलेक्शन हो जाए उस समय आप कितना मर्जी ज्ञान ले लीजिएगा, क्योंकि एट द एंड आपका सिलेक्शन तो आपकी एनसीईआरटी ही करवा के जाएगी, आपका NEET का सिलेबस ही करवा के जाएगा। समझ आ रही बात? और इस टाइम अगर आप एक्स्ट्रा इधर उधर से सब कुछ कि मैं सब कुछ ग्रैब कर लूँ, तो ग्रैब तो आप सब कुछ कर लेंगे, बट उसको जब अप्लाई करना चाहेंगे ना पेपर के अंदर, आपने दस जगह से चीजें पढ़ी और पेपर के अंदर अप्लाई करना चाहेंगे, कोई क्वेश्चन सामने आता है तो आपके दिमाग में वो टेन बुक्स घूम रही होंगी कि आंसर मैं क्या लगाऊँ। और अगर आप एक पे ही पूरे अच्छे से बने रह-, बने रहते हैं तो आप दस बार उस चीज़ को एक, एक ही बुक को दस बार पढ़ेंगे तो आपके माइंड में रहेगा कि पेपर आना भी वहीं से है और सामने क्वेश्चन आएगा तो आप ईजिली और बहुत फास्ट उसको सॉल्व कर पाएंगे। इस वजह से जो है कुछ क्वेश्चन जो हैं वो छोड़ दिए जाते हैं। बताने को एनसेफेलाइटिस की पूरी प्रोसेस जो आपको बताई जा सकती है। एक सिंगल वायरस नहीं है जो ब्रेन फीवर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, नंबर ऑफ वायरस जो होते हैं वो ब्रेन फीवर कोज करते हैं, जिनमें से एक बताया मैंने आपको हर्पिस सिम्प्लेक्स, ठीक है। एनसेफेलाइटिस होता है, ये वायरल इन्फेक्शन है जिसमें ब्रेन के अंदर जो सेल्स हैं उनमें इन्फ्लामेशन आना स्टार्ट हो जाता है, बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज होता है, ब्रेन का जो आपका ये पूरा सिफेलिक रीजन जो है यहाँ का टेम्परेचर जो होता है वो राइज हो जाता है, वो सारी चीज़ें हैं। नंबर ऑफ सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे इसमें। Sir, can you explain what is the hook and suckers? Hook and suckers, hook and suckers होता है होल्ड, देखो सकर तो होता है सक करने के लिए, ठीक है, और ये फिंगर्स जो है वो एज एन हुक की तरह काम करेंगे। मान लीजिए ये, ये क्या है, एक एलिमेंट्री कैनाल है, होलो है, इसमें अगर कोई होस्ट मान लो पैरासाइट है तो वो इससे अटैच होने के लिए हुक से वो अटैच हो गया। अब सकर वो सक इसको जो इसके अंदर प्रेजेंट जो मटेरियल है उसको सक करने के लिए इसमें से, ये क्या है हुक्स, फिंगर्स क्या है, हुक को रिप्रेजेंट कर रही है, हुक से ये स्टैक हो गया, स्टैक होने के बाद उसको सक करने में यूज कर रही है। तो ये सारे पॉइंट आई थिंक आपको क्लियर हुए होंगे। <clears throat> नेक्स्ट, आई थिंक काफी है इतना डिस्कशन आपके पेपर को लेकर के। Sir, how can Peripatus and Polygordius both are connecting link between the Annelida and Arthropoda despite belonging from different phyla? एक बात बता देता हूं मैं आपको कि देखो, एक होता है, आप अगर ढंग से सोचें, अब ढंग से सोचें, मैंने आपको देखो इस बच्चे ने जो क्वेश्चन पूछा है बिल्कुल सही पूछा है, बाकी स्टूडेंट ध्यान से सुने क्या प्रिडिक्ट करना है आपको उसके अंदर। मैंने आपको एनिलिडा जब बताया तो लास्ट के अंदर आर्क एनिलिडा के अंदर पोलीगोडियस एग्जाम्पल लिखवाया, ठीक है। मैंने जब आपको पूरा कंप्लीट आर्थ्रोपोडा करवाया तो लास्ट के अंदर जाकर के ओनेकोफोरा जो है वहां पर आपको जाकर के लिखवाया पेरीपेटस, ठीक है।
अब advance arthropod, advance annelid, advance annelid के अंदर कुछ आर्थ्रोपोड के करेक्टर्स हैं, advanced एनिलिड के अंदर कुछ आर्थ्रोपोड के करेक्टर्स हैं। So it is the connecting link between the Annelida and Arthropoda in which most of characters belongs to the Annelida and some of character match with arthropods. इधर most of characters of belongs to the Arthropoda और कुछ करेक्टर्स जो हैं उसके किससे मैच कर रहे हैं, एनिलिडा से। That's why it is also known as the connecting link between the Annelida and Arthropoda, और ये भी एनिलिडा एंड आर्थ्रोपोडा। आपको अच्छे से पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझ लें। एडवांस, एडवांस बस इसमें लेस करेक्टर एनिलिडा के, इसमें लेस मोस्ट करेक्टर किसके, एनिलिडा के, इसी वजह से इसको एनिलिडा में रखा, इसको आर्थ्रोपोडा में रखा, but, but both are consider as an connecting link. I think आपको क्लियर होगा, क्लियर, क्लियर हुआ होगा ये संकल्प। हाँ जी, ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपने आज जो है, अ, Mollusca जो है उसको आप अच्छे से पढ़ लें, क्या होता है पूरा कंप्लीट अच्छे से एनालाइज कर लें। छोटे-छोटे पॉइंट्स जो आपकी एनसीईआरटी ने दिए हुए हैं वो भी आपको अच्छे से एनालाइज करने हैं, बेसिक करेक्टर्स जो हैं वो भी <clears throat> आपको अच्छे से देखने हैं। तो अपने स्टार्ट करते हैं अभी क्लास। सेम वही पैटर्न जो आपको फॉलो करना है। क्लास के बाद अपने डाउट्स जो हैं वो आप ड्रॉप कर सकते हैं, या कल जो है आपकी क्लास के अंदर स्टार्टिंग के अंदर आपसे डाउट्स पूछ लिए जाएँगे आपके इस क्लास के। तो आज अब सिर्फ जो है क्लास ही होगी, Mollusca के बाद जो है मैं आपको बोल दूँगा। आज के लिए इतना ही। डाउट्स जो हैं आपके इस क्लास के कल कंटिन्यू किए जाएँगे। कल की क्लास के बाद जो है आप Mollusca, Echinodermata, Hemichordata तीनों के क्लासेस के एक साथ डाउट आप ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो आई थिंक अब सही रहेगा, अपने क्लास जो है वो स्टार्ट कर लेते हैं। मोस्ट ऑफ स्टूडेंट के काफ़ी सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो गए हैं, क्योंकि पेपर से पहले डाउट्स आपके क्लियर करने जरूरी थे। आपको मैं बता देता हूँ फिर से कि ईच एंड एवरी पॉइंट जो आपको यहाँ पे लिखवाया गया है, आपसे डिस्कस हुआ, आपको सब कुछ पता होना चाहिए। समझ आ रही है बात? ये मत सोचना कि एनसीईआरटी पढ़नी है। Animal Kingdom के अंदर जब तक आप वो सारी चीज़ें जो आपको बताई गई उनको एनालाइज नहीं करेंगे तब तक आपको एनसीईआरटी याद रहने वाली नहीं है। तो ये सारी चीज़ें अच्छे से देख लेना, ठीक है। आपको मैंने पहले ही बता दिया है ताकि आप उसके साथ जो है प्रोसीड कर सकें, फिर फर्दर गड़बड़ ना करें। छोटे-छोटे पॉइंट्स जो हैं वो सारे आपके अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए। Sir we have to learn all the name of stage Name of stage of each phyla, stage और क्लास। अभी हाल फिलहाल आपको एक बार क्लासेस जो हैं वो याद रखनी ही है। जब तक देखो, जब आप एग्जाम्पल्स याद रखेंगे तो एग्जाम्पल्स के साथ साथ उसकी क्लासेस याद रखने की कोशिश करेंगे तो आपको और ज़्यादा बेटर तरीके से वो एग्जाम्पल्स याद रहेंगे और कभी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। अदरवाइज क्या होंगे, आप कंफ्यूज होना स्टार्ट हो जाएंगे। लाइक अभी एनीमोन आया था, अभी एंटीडोन आ जाएगा इकाइनोडर्मेट्स में, तो एनीमोन एंटीडोन के अंदर सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है, मोस्ट ऑफ स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। तो काफ़ी सारे सिमिलर काइंड ऑफ नेम्स जो आपको देखने को मिलेंगे तो उसके अंदर फिर कंफ्यूजन क्रिएट होता है। ज़्यादा बेटर है कि उनकी क्लासेस जो हैं वो साथ में याद रखेंगे, कुछ एक करेक्टर याद रखेंगे तो वो एग्जाम्पल आपको अच्छे से याद रहेगा। मेरा कंसर्न आपको क्लासेस और उसके करेक्टर्स याद करवाने से नहीं है, मेरा कंसर्न आपको वो एग्जाम्पल याद करवाने से है वाया सम करेक्टर्स एंड वो क्लास के नेम के थ्रू। तो वो आपको अच्छे से देखना है। Okay, let we start now. Okay, hello student, this is your next lecture of animal kingdom and today we will discuss about the Mollusca. पूरा कंप्लीट फाइल आपको अच्छे से एनालाइज करना है। Mollusca के अंदर आप देखें बेसिक करेक्टर्स, जनरल करेक्टर्स जो हैं वो आपको पता होने चाहिए। स्टडी ऑफ मोलस्क जो होती है वो क्या होती है, मेलेकोलॉजी। क्या बोलते हैं इसको, malacology. Study of mollusc is known as malacology. फिर फर्दर अगर बात करते हैं स्टडी ऑफ मोलस्क शेल, इनके अंदर जो है एक्सोस्केलेटन आपको देखने को मिलता है। एक्सोस्केलेटन जनरली आपको देखने को मिलेगा, कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ जो है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ। Study of exoskeleton is known as conchology. क्या बोला जाता है, जो मोलस्क शेल जो है उसकी स्टडी को क्या बोलते हैं, कॉन्कोलॉजी। जनरल वर्ड जो है कॉन्कोलॉजी। जनरल ये पूछा नहीं जाता, आपको बता दिया है सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए आपकी। Mollusca जो है, Mollusca के अंदर मेन आपको जो याद रखना है, सबसे पहले जिसके जनरल फीचर्स जो हैं वो आपको पता होने चाहिए, जो पूरे कंप्लीट आपसे मैं डिस्कस कर चुका हूँ वन बाय वन। अब जो है उन फीचर्स को पहले लिखेंगे, फिर फर्दर जो है इसके अंदर क्लासेस और इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आप अच्छे से एनालाइज करेंगे। पर हैबिटेट जो है सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Mollusca का हैबिटेट क्या है, या इसके जो मेंबर्स हैं वो आपको फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं, मैरीन वाटर के अंदर भी मिलते हैं, और कुछ एक मेंबर्स जो है इसके टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट के अंदर भी है। लाइक अगर मैं पाइला की अगर मैं बात करता हूँ जिसके अंदर वेलिजर लार्वा होता है, तो उसके अंदर वो आपको टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट के अंदर ईजिली आपको देखने को मिल जाएगा, शैलो वाटर के अंदर देखने को मिल जाएगा। नंबर ऑफ जो है साइट्स जहाँ पर आपको ये मोलस्क देखने को मिलते हैं। Mollusca सेकंड लार्जेस्ट फाइलम की तरह कंसिडर होता है। इसके जितने भी मेंबर्स है, first largest and biggest phylum क्या है आपका, Arthropoda, and second largest phylum जिसके मेंबर्स इस नेचर के अंदर सबसे ज्यादा प्रेजेंट है वो क्या है, Mollusca. तो यहां पे लिख सकते हैं इसके बारे में कि second largest, second Largest phylum. Second largest phyla, ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि सेकंड लार्जेस्ट फाइला कौन सा है। फिर फर्दर आप बात करते हैं जनरल करैक्टर्स। जनरल करैक्टर्स के अंदर सबसे पहले body plan, sorry body organisation, organ system level of body organisation, organ system level of body organisation, ठीक है। After that second one body plan. Body plan कैसा होगा इसके अंदर? Tube within tube, tube within tube body plan, ठीक है। फिर further body symmetry, body symmetry की अगर मैं बात करता हूँ तो स्नेल, स्नेल जो है उस लाइक एप्पल स्नेल की अगर मैं बात कर लेता हूँ, apple snail proper example Pila. Apple snail किसको बोला जाता है? पाइला को बोला जाता है। इसके अंदर टॉर्शंस देखने को मिलते हैं। लाइक इसकी स्ट्रक्चर अगर मैं यहाँ पे बनाऊं, एक रफ डायग्राम जो है वो बनाया है मैंने, इस रफ डायग्राम को एनालाइज करें। एक रफ डायग्राम आपके सामने बनाया है, इसके अंदर ये एप्पल स्नेल, क्या बोला जाता है इसको? एप्पल स्नेल। एप्पल स्नेल के अंदर ये क्या है? पाइला। इसका लार्वा क्या होता है? वेलिजर। कुछ पॉइंट्स जो है वो इसके रिगार्डिंग आपको बता ही देता हूँ, वेलिजर। और ये जो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रही है इसको बोलते हैं ओपरकुलम। क्या बोला जाता है? ऑपरकुलम। ये ओपरकुलम बाहर की तरफ आता है, ये ओपरकुलम बाहर की तरफ आता है, फुट की तरह बिहेव करता है, ये बाहर की तरफ आता है। ऑर्गेनिज्म इसके अंदर है, पूरा ऑर्गेनिज्म, पूरे शेल, ये एक्सोस्केलेटन इसका जो है कैल्केरियस एक्सोस्केलेटन कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ ये शेल है जिसके अंदर टॉर्शंस प्रेजेंट है। इसी वजह से उसके अंदर आप सिमेट्री जो है वो डिफाइन नहीं कर सकते हैं। तो इसके मो-, कुछ एक मेंबर्स जिनके अंदर टॉर्शंस प्रेजेंट होते हैं शेल के अंदर, तो उसके अंदर प्रॉपर आप सिमेट्री नहीं बता सकते। वो एनिमल्स कैसे होते हैं? एसिमेट्रिकल, जिसमें एक एग्जाम्पल जो आपको याद रखना है एसिमेट्रिकल का वो ये है। अदरवाइज इनके जो, अम, अदर मेंबर्स हैं उनके अंदर कैसी सिमेट्री देखने को मिलती है? बायलेटरल सिमेट्री। आपको मैंने एक एग्जांपल बता दिया है, वो एग्जांपल आपको याद रखना है। बट पूरे कंप्लीट फाइला की अगर बात करें तो पूरे कंप्लीट फाइला के अंदर क्या देखने को मिलती है? Bilateral symmetry. अगर प्रॉपर पाइला पूछा जाए तो एसिमेट्रिकल है, कंप्लीट फाइला पूछा जाए, कंप्लीट फाइला में ना Mollusca के बारे में पूछा जाए तो बायलेटरल सिमेट्री है। After that germinal layer, triploblastic कैसे हैं ये? Triploblastic, three, three germinal layers जो इनके अंदर देखने को, ट्रिप्लोब्लास्टिक, सीलोमेट, सीलोम जो है इनके अंदर देखने को मिलते हैं, ट्रू सीलोम। अब आपको पता है कि Annelida, Arthropoda and Mollusca, Annelida, Arthropoda and Mollusca जिनके अंदर स्प्लिटिंग के थ्रू फर्दर क्या होती है, सीलोम की फॉर्मेशन होती है। तो इसके अंदर सीजोसीलोम वाली कंडीशन जो आपको देखने को मिलती है, कौन सी? सीजोसीलोम, ये आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो पूरा कंप्लीट आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि ट्रिप्लोब्लास्टिक, सीलोमेट और वो भी कौन सा, सीजोसीलोम जो है वो आपको अच्छे से एनालाइज करना है।
फिर फर्दर अगर बात करते हैं इसके अंदर जो फॉर्मेशन होती है माउथ की फॉर्मेशन, जो डेवलपमेंट पैटर्न की अगर बात करते हैं तो डेवलपमेंट इसके अंदर प्रोटोस्टोमिएट्स, प्रोटोस्टोमिएट्स। तो ये सारे पॉइंट रिगार्डिंग टू आपके Mollusca जनरल फीचर्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं, सिर्फ जनरल फीचर्स ही मैंने यहाँ पे क्या जो है डिफाइन किए हुए हैं। इसके बॉडी पार्ट्स प्रॉपर जो इसके अंदर प्रेजेंट है उसको डिफाइन नहीं किया है। इन सभी को आप अच्छे से एनालाइज कर लें Mollusca के रिगार्डिंग जो आपके सामने लिखा हुआ है। बेसिक करेक्टर्स ही हैं जो अभी तक आप अच्छे से पढ़ चुके हैं, वो उन्हीं को ही दोबारा कंप्लीट रिवाइज किया है, आपको रिवाइज करवाया है। और हर एक फाइला के अंदर आपको सबसे पहले ये लिखने ही है कि कोई भी आपको बोल दे कि Mollusca के बारे में कुछ करेक्टर्स बताइए, तो Mollusca के स्पेशल फीचर्स अगर आपको याद नहीं है, करेक्टर्स याद नहीं है, बट ये सिंपल करेक्टर्स तो याद होने चाहिए ताकि आप सिक्स टू सेवन लाइन्स जो है अच्छे से लिख सकें, प्रॉपर बता सकें कि Mollusca के अंदर होता क्या है, कि organ system level body organisation है, tube within tube body plan है, स्नेल जो है, जो एप्पल स्नेल होता है उसके अंदर एसिमेट्री प्रेजेंट, सिमेट्री प्रेजेंट नहीं होती है। उसके अलावा बायलेटरल बायलेटरल सिमेट्री जो आपको कंप्लीट फाइला के अंदर देखने को मिलती है। ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स हैं, सिलोमेट होते हैं, ट्रू सिलोम देखने को मिलते हैं, सीजोसिलोम इनके अंदर देखने को मिलेगा, प्रोटोस्टोमिएट्स हैं, फर्स्ट ओपनिंग से इसके अंदर माउथ की फॉर्मेशन होती है, फर्स्ट ओपनिंग से, फर्स्ट ओपनिंग से माउथ की फॉर्मेशन होती है। आप कहेंगे ये तो आपने कैरेक्टर्स बता दिए, इसके अलावा, इसके अलावा अब स्पेशल कैरेक्टर जो है वो आप अच्छे से देखें। काफ़ी सारे इसके अंदर जो है बॉडी, पहले तो इसकी बॉडी जो होती है वो थ्री पार्ट्स के अंदर डिवाइड होती है। एक इसके अंदर हेड मिलता है, सेकंड इसके अंदर जो है डोर्सल साइड के अंदर प्रेजेंट जो विसरल हम्प, और वेंट्रल साइड के अंदर जो इसके अंदर देखने को मिलता है वो होता है मस्कुलर फुट। इसकी बॉडी जो होती है, बॉडी को थ्री पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया गया है। इसकी बॉडी को थ्री पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया गया है। कौन कौन से थ्री पार्ट्स हैं? <clears throat> फर्स्ट की अगर बाद में बात करता हूँ, हेड क्या है, हेड प्रॉपर <coughs> सॉरी फर्स्ट क्या होता है हेड। सेकंड अगर बात करते हैं इसकी डोर्सल साइड के अंदर, सेकंड इसकी डोर्सल साइड के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, विसरल हम्प, विसरल हम्प। और थर्ड इसकी वेंट्रल साइड के अंदर, वेंट्रल साइड के अंदर एक मस्कुलर फुट। मस्कुलर जो फुट होता है वो किसमें हेल्प करता है, इसके लोकोमोशन में हेल्प करता है, मस्कुलर फुट लोकोमोशन में हेल्प करता है। विसल हम्प के अंदर इसके विसरल ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, विसल ऑर्गन्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा इसके अंदर जो स्पेशल करेक्टर इसके अंदर प्रेजेंट होता है मेंटल, क्या प्रेजेंट होता है, मेंटल। मेंटल जो है क्या है वो कवरिंग आपको अभी पता चल जाएगा। मान लीजिए आप समझिए इस चीज को, मेंटल को क्या है, आपके पास एक जो आप यूनियो इस तरीके से ओपन होता है। पर्ल ऑयस्टर आपने पता होगा, पिंक टाडा आपने अगर सुना है, पर्ल ऑयस्टर जिसके जिससे आपको पर्ल जो मिलते हैं। मान लीजिए इस तरीके से ओपन हो रहा है, इसकी अटैचमेंट कहाँ है, पीछे से अटैच है, आप उसको पूरा कंप्लीट ओपन नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये यहाँ तक ओपन हो रहा है, यहाँ तक ओपन हो दिख रहा है आपको ये क्या है, यहाँ तक ओपन हो रहा है। अब जैसे ये यहाँ तक ओपन होता है तो एक मेम्ब्रेन यहाँ पे प्रेजेंट है, जैसे ये ओपन होगा तो आपको यहाँ पे एक मेम्ब्रेन दिखेगी। क्या दिखेगी? मेम्ब्रेन। ये कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ एक पार्ट है, ये भी कैल्शियम कार्बोनेट का, ये दोनों एक दूसरे के ऊपर क्या है, एक दूसरे को ओवरलैप किए हुए कवर्ड है, और यहाँ से इन दोनों की अटैचमेंट है, ठीक है। ये दो जैसे आप ओपन करोगे, ओपन करती है आपको एक मेम्ब्रेन दिखेगी। यहाँ पे पोर प्रेजेंट होते हैं, वाटर यहाँ से एंट्री लेता है, वाटर यहाँ से एग्जिट। एक पोर होता है ये जो है वो इनकरंट और एक एक्सकरंट जो बाहर वहाँ से वाटर निकलता है। एंट्री और एग्जिट दोनों एक जगह ही प्रेजेंट होते हैं, यहाँ, यहाँ इस साइड पे, ठीक है। जैसे ये ओपन हुआ, ओपन होते ही एक मेम्ब्रेन आपको दिख रही है। ये मेम्ब्रेन जो है इसको पूरा कंप्लीटली इस तरीके से ओपन होने नहीं देती है, ये पूरा कंप्लीट ऐसे ओपन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। अब ये मेम्ब्रेन जो है अपर साइड का जो वाल्व है, अपर साइड का बाईवेल्विया इसकी क्लास होती है, अपर साइड का जो वाल्व है उससे अटैच है, इसके लोअर साइड के अंदर जो वाल्व है उससे अटैच है। कहने का मतलब है कि बॉडी के जो विसरल पार्ट है, विसरल की जो आउटर मेम्ब्रेन जो होती है विसरल पार्ट की, वो जब इन शेल से अटैच होती है, इन शेल से जो अटैच होती है वो थ्रू मेंटल, थ्रू एक मेंटल, एक मेम्ब्रेन लाइक स्ट्रक्चर है, उसी से ही अटैच होती है, जो पूरा इसको ओपन नहीं होने देता। और जो कैविटी प्रेजेंट होती है जहाँ पे <laughs> सॉरी वाटर जो एंट्री ले रहा है, उस कैविटी को क्या बोलते हैं? उस कैविटी को बोलते हैं मेंटल कैविटी। क्या बोलते हैं? मेंटल कैविटी, जहां पे वाटर एंट्री लेता है, वाटर एग्जिट करता है। वाटर जो इनर साइड में जाएगा उसके अंदर फूड पार्टिकल्स भी होंगे, नंबर ऑफ जो है, और बट जो एंट्री होती है उस एंट्री पे यहाँ पे एक ऑस्फ्रीडियम, एक सेंसरी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है, जो केमिकल नेचर, वाटर की केमिकल नेचर पीएच को चेक करता है। एक राइस का जो ग्रेन होता है उसके इक्वल यहाँ पर एक <coughs> सॉरी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है, ऑस्फ्रीडियम उसको बोलते हैं। उससे वाटर जब एंट्री लेता है तो उसका केमिकल नेचर चेक होता है, ऑस्फ्रीडियम, ठीक है। ये सब कुछ पढ़ेंगे आप डायग्रामेटिकली भी, जो आप इसको आप अच्छे से समझेंगे, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए कि इनके अंदर एक एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर जो मेंटल प्रेजेंट होती है, ये रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। किसमें हेल्प करता है? आप देखें, वाटर अगर मेंटल नहीं प्रेजेंट हो, यहाँ पे मेम्ब्रेन नहीं हो, तो एक कैविटी नहीं बनेगी, कैविटी नहीं बनेगी तो वाटर जाएगा वो कहाँ स्टोर होगा? तो कैविटी बनती है तो वाटर अंदर जाता है, अंदर जाता है तो वहां पर प्रेजेंट जो वाटर गया है तो इनर साइड के अंदर प्रेजेंट एक फेदर लाइक, एक जो फेदर लाइक यहाँ पे गिल्स प्रेजेंट होते हैं, वो गिल्स क्या करते हैं, हेल्प करते हैं इसके रेस्पिरेशन में। तो मेंटल अगर नहीं होगा तो क्या वाटर वहां पे रह पाएगा? तो इनडायरेक्टली, डायरेक्ट तो मेंटल यूज जो, जो है रेस्पिरेशन में हेल्प नहीं करता है, बट इनडायरेक्टली मेंटल क्या है रेस्पिरेशन में, और डायरेक्टली तो फेदर लाइक गिल्स के थ्रू इसके अंदर क्या मिलता है, रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। तो वो आपको अच्छे से समझ आ जाना चाहिए Mollusca के रिगार्डिंग, क्योंकि ये लाइंस जो इतना सा पैराग्राफ लिखा हुआ है एनसीईआरटी के अंदर बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझ आ जाना चाहिए। मैं इनके अंदर आपको डिटेल क्लासेस के अंदर नहीं लेके जाऊंगा। इसके अंदर Monoplacophora, Polyplacophora, Gastropoda, Scaphopoda, Cephalopoda, number of classes इसकी जो आपको देखने को मिलेगी। कुछ एक इंपॉर्टेंट लाइक गैस्ट्रोपोडा जिसके अंदर आप पाइला पढ़ते हैं, बाईवेल्विया जिसके अंदर यूनियो आता है, लाइक सिफेलोपोडा जिसके अंदर ऑक्टोपस, लोलिको और थर्ड जो आपका एग्जांपल है सिपिया, ये आता है, वो आपको पढ़ना है। तो जनरल आपको पता होना चाहिए, इन डिटेल क्लासेस के बारे में इतनी इंफॉर्मेशन आपको नहीं ग्रैब करनी है। उसके अलावा एक इसके अंदर हो गया इसके body part, head, dorsal, dorsal head, dorsal side इसकी विसल हम्प, वेंट्रल साइड के अंदर मस्कुलर फुट और एक मेंटल, मेंटल कैविटी इसके अंदर प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट। <clears throat> इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं फेदर लाइक गिल्स। क्या प्रेजेंट होते हैं? फेदर लाइक गिल्स जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे इसके अंदर। किसमें हेल्प करते हैं ये? रेस्पिरेशन के अंदर हेल्प करते हैं। इनके अंदर रेडुला, एक रेस्पिंग ऑर्गन रेडुला जो है वो आपको देखने को मिलता है, जो फर्दर क्या करता है, फूड की, अ, जो है रेस्पिंग के अंदर, ग्राइंडिंग के अंदर हेल्प करता है, ठीक है। रेडुला माउथ के अंदर प्रेजेंट होता है इनके, और रेस्पिरेशन के अंदर क्या हेल्प कर रहे हैं, फेदर लाइक गिल्स इनके अंदर हेल्प कर रहे हैं। Mantle and mantle cavity still इनके अंदर प्रेजेंट होती है। तो आप अच्छे से एनालाइज कर लें, देख लें क्या क्या पॉइंट्स जो आपसे डिस्कस किए गए हैं, ठीक है। डेवलपमेंट इनके अंदर क्या है, इनडायरेक्ट है, काफ़ी सारे जो है मेंबर्स इसके अंदर लार्वल स्टेज आपको देखने को मिलेगी। <clears throat> फिर फर्दर अगर मैं बात करता हूँ फर्टिलाइजेशन, तो फर्टिलाइजेशन आपको भी बताया, आपको पहले भी बताया था कि अगर मैं बात करता हूँ one two four, one two four Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, उसके बाद थ्री Mollusca कहाँ जाता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन वाले में, तो वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। Mollusca, Echinodermata एंड Hemichordata, ये तीनों किसमें आते हैं, इंटरनल सॉरी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन वाले में। वन टू फोर लिख करके देखो, कभी भी डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड जाने की कोशिश ना करना, ऐसे इसको सॉल्व कर लेना तो मतलब एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है। ऐसे लिखकर ही के ही आपको देखना है, कितना भी याद हो गलती करेंगे ही करेंगे, तो ज्यादा बेटर है वन टू फोर लिखें और अपना आंसर आप दें, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> इसके अंदर जो आपको अच्छे से देखना है, पहले इसका हैबिटेट, कुछ स्लाइड्स जो है वो आप अच्छे से देख लें कि हैबिटेट इसका क्या है, फिर फर्दर एक एक करके इसके मेंबर को एनालाइज करते हैं। तो आप देखिए <clears throat> फर्स्ट हैबिटेट अच्छे से एनालाइज करें इसके अंदर पूरा कंप्लीट। आपको मैंने पहले भी बताया था कि ये आपको अच्छे से देखना है क्या क्या है इसके अंदर, पूरा कंप्लीट अच्छे से एनालाइज कर लें। आपको Mollusca का टेरेस्ट्रियल और एक्वेटिक फॉर्म दोनों में देखने को मिलता है, मैरीन और फ्रेश वाटर दोनों के अंदर आपको जो है ये अच्छे से इजीली एनालाइज होगा। तो वन बाय वन जो है Mollusca के जितने भी मेंबर्स हैं अब आप अपने उस आप उनको पढ़ेंगे, बट उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि इनके अंदर जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो पूरा कंप्लीट प्रेजेंट होता है। रेस्पिरेशन जो होता है Mollusca के अंदर वो किसके थ्रू है, इसके अंदर प्रेजेंट जो ये मेंटल कैविटी जो है वहाँ पर आपको फेदर लाइक गिल्स देखने को मिलेंगे। सर्कुलेटरी सिस्टम पूरे प्रॉपर सभी के अंदर क्या आपको मैंने बताया था कि open type of circulatory system आपको देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? Open type of circulatory system इनके अंदर देखने को मिलता है। और उसके बाद अगर बात की जाती है आ, कुछ एक मेंबर्स लाइक जो इसके सिफेलोपोडा के मेंबर्स हैं, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था सिफेलोपोडा के अंदर इसका ऑक्टोपस आता है, सीपिया आता है, लोलिगो आता है, ये सभी के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, close type of circulatory system easily आपको एनालाइज होगा। तो वो सारे छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं वो अच्छे से आपको कंसीडर करके चलने हैं regarding to your Mollusca. Second जो डायग्राम आप अच्छे से एनालाइज करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट अच्छे से एनालाइज कर लें, पूरी बॉडी कैविटी और पूरे बॉडी प्लान को जो है वो ये शो कर रहा है। आप अच्छे से एनालाइज करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप देखें इसका एक दो पार्ट आपको देखने को मिल रहा होगा। विसल, विसल मास जो है पूरा उसको शो किया हुआ है इसके अंदर। बैक साइड के अंदर आप देखें एक फुट आपको दिख रहा है, माउथ फ्रंट के अंदर आपको दिख रहा है और माउथ के अंदर रेडुला, रेडुला आपको शो किया हुआ है कि रेडुला किस तरीके से इसके अंदर प्रेजेंट होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फीडिंग ऑर्गन है इसका। <clears throat> फिर further rasping, rasping and feeding organ. फिर फर्दर उसके बाद आप इनर साइड के अंदर देखें एक गिल आपको दिख रहा होगा, रेड कलर से जो पूरा कंप्लीट बनाया हुआ है वो फेदर लाइक गिल आपको देखने को मिल रहा होगा जो फर्दर रेस्पिरेशन में हेल्प कर रहा है। और नीचे की साइड में आपको एक मस्कुलर फुट दिख रहा होगा। आप देखें नर्व कॉर्ड जो है इसके अंदर वेंट्रल साइड के अंदर दो नर्व कॉर्ड हैं, आप ध्यान से उसको अच्छे से देखें क्या है इसके अंदर टू नर्व कॉर्ड। आपको पहले भी बताया कि जितने भी इनवर्टिब्रेट्स होते हैं इनके अंदर वेंट्रल साइड के अंदर नर्वस सिस्टम प्रेजेंट होता है और दो नर्व कॉर्ड जो है वो जनरली आपको देखने को मिलती है। पूरा कंप्लीट आप अच्छे से एनालाइज कर लें। मेंटल जो है अपर साइड के अंदर ब्लू कलर से आपको दिख रहा होगा, जो इसकी जो है डायरेक्टली इसके कवरिंग से अटैच होता है वो बोलते हैं मेंटल। और मेंटल कैविटी जस्ट उसके नीचे शो किया हुआ है, अगर आप देख सकते हैं अच्छे से देखें मेंटल कैविटी, एनस वाले पोर्शन से वाटर की एंट्री होती है और वहीं से वाटर क्या होता है एग्जिट होता है। तो पूरा कंप्लीट आपको अच्छे से पता होना चाहिए basic body plan of mollusc. ये डायग्राम आपको याद नहीं रखना है, बट आप जो एनसीईआरटी के अंदर लिखे हुए पॉइंट्स है, रेडुला को आप एनालाइज करें, मेंटल को आप एनालाइज करें, विसल मास क्या है उसको एनालाइज करें, फुट क्या है उसको एनालाइज करें, गिल्स क्या है, फेदर लाइक गिल क्या होते हैं वो आप एनालाइज करें। सिर्फ एनालिसिस ही इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। अगर आपने ये अच्छे से देख लिया तो आपके माइंड में एक पिक्चर बन गई होगी Mollusca के रिगार्डिंग कि क्या क्या Mollusca के अंदर आपको देखने को मिलता है, मोलस्क के अंदर क्या क्या होगा, वो सारे सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से आई थिंक क्लियर हुए होंगे। नेक्स्ट अगर मैं इसके अंदर बात करता हूं, आप देखें एक जो है स्नेल का डायग्राम, लैंड स्नेल, जिसके अंदर मेरा कंसर्न यहाँ पे स्नेल का डायग्राम दिखाने से नहीं है, इसके बाहर की तरफ जो प्रोट्रूडेड जो आपको दो आपको टेंटेकल्स दिख रहे हैं, जो सेंसरी स्ट्रक्चर है, क्या करते हैं टेंटेकल, उसके जस्ट नीचे की तरफ आई प्रेजेंट होती है। ये आई नहीं है इसकी, जो बाहर की तरफ निकले हुए ना एंटीना टाइप से, ये क्या है इसके अंदर टेंटेकल्स हैं जो सेंसरी स्ट्रक्चर्स हैं। इसके जस्ट नीचे की तरफ प्रोट्रूडेड बाहर की तरफ हल्की हल्की जो दो आईज आपको देखने को मिलती है, और इसके जस्ट पीछे की तरफ एक ब्रेन का रिंग भी इसके अंदर देखने को मिलता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी वजह से ये लैंड स्नेल का डायग्राम आपसे जो है शेयर किया गया, इसको आप अच्छे से देखें। नेक्स्ट जो है उसके अंदर स्क्विड और जो ऑक्टोपस, इसकी सबसे लास्ट क्लास जो होती है सिफेलो, जो सिफेलोपोडा है, उस सिफेलोपोडा के बारे में आपको दो डायग्राम जो दिखाए गए, एक दिखाया हुआ है स्क्विड, एक क्या दिखाया हुआ है स्क्विड, और सेकंड स्क्विड क्या है लोलिगो, और सेकंड क्या है ऑक्टोपस। इन दोनों को आप अच्छे से एनालाइज कर लें, इंपॉर्टेंट है। इनवर्टिब्रेट के अंदर मोस्ट इंटेलिजेंट माना जाता है ऑक्टोपस को, तो वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। डायग्राम्स को अच्छे से एनालाइज जब तक आप नहीं करेंगे तब तक जो है ग्रैब नहीं कर पाएंगे। ये छोटे छोटे पॉइंट्स जो आपको बताए हुए हैं।
तो आई थिंक ये आपको क्लियर हुआ होगा, पूरे कंप्लीट डायग्राम्स जो आपसे शेयर किए गए हैं वन बाय वन जो है पूरी कंप्लीट स्ट्रक्चर आपने अच्छे से एनालाइज की होगी। ये पूरा कंप्लीट डायग्राम आपको अच्छे से पता होना चाहिए, जिसके अंदर पूरे बॉडी स्ट्रक्चर को, जो बेसिक बॉडी स्ट्रक्चर जो है, बेसिक जो बॉडी प्लान है वो आपसे डिस्कस किया गया है इस पूरे कंप्लीट जो है डायग्राम के अंदर। Mollusca के रिगार्डिंग आपको ये सब कुछ सारे पॉइंट जितने भी आपको बताए हैं वो सारे टिप्स पे होने चाहिए। Mollusca के एग्जाम्पल्स आपके टिप्स पे होने चाहिए कि छोटे छोटे जो एग्जाम्पल्स आपको बताए हैं। अब इसके अंदर अपने बात कर सकते हैं लाइक जो इसका डाइजेस्टिव ट्रैक जो होता है वो क्या होता है, या फिर रेस्पिरेशन इनके अंदर कैसा देखने को मिलेगा। फिर फर्दर अगर <coughs> सर्कुलेशन की बात करें या फिर फर्दर एक्सक्रीशन की बात करें, एक्सक्रीशन के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ऑलरेडी मैं इसके अंदर जो है एक्सक्रीशन के बारे में आपको बता चुका हूँ कि जो काफ़ी सारे मेंबर्स जो इसके होते हैं उसके अंदर जो एक्सक्रीशन जो आपको देखने को मिलता है, एक सेकेंड, काफ़ी सारे जो मेंबर्स होते हैं उनके अंदर जो एक्सक्रीशन जो देखने को मिलता है वो प्रॉपर, लाइक अगर मैं बात करता हूँ इसी के अंदर स्ट्रक्चर जो है feather like gills for respiration, और एक्सक्रीशन के लिए मेंबर स्पेसिफिक आपको इसके अंदर जाना पड़ेगा। मेंबर स्पेसि-, मेंबर स्पेसिफिक की अगर बात करें वन बाय वन जो उनको, उन सभी को आप लिख, अपने लिखते हैं। First digestion, second respiration, third circulation, fourth excretion. आप कहेंगे सर क्या एक्सक्रीशन? एक्सक्रीशन केबर्स ऑर्गन बताया था आपको, Keber's organ, organ of Bojanus. Structure ये कुछ नहीं है। और किडनी वर्ड जो है मैंने यहाँ पे यूज किया था, अगर आपको याद हो अच्छे से तो generally kidney like structure, structure होती है उसको किडनी लाइक स्ट्रक्चर बोल देते हैं। प्रॉपर डेवलप ह्यूमन बीइंग के अंदर जैसे किडनीज प्रेजेंट होती है वैसी किडनीज नहीं होती हैं। स्ट्रक्चर है जो फर्दर एक्सक्रीशन में हेल्प करती है, which is also known as Keber's organ, Bojanus, organ of Bojanus and kidneys जो आपको देखने को मिलती है। उसके अलावा सर्कुलेशन कैसा होता है, ओपन टाइप ऑफ सर्कुलेशन होता है, बस क्लोज आपको किसके अंदर देखने को मिलता है, क्लोज टाइप ऑफ सर्कुलेशन आपको देखने को मिलता है सिफेलोपोडा। सिफेलोपोडा, सिफेलोपोडा का मीनिंग होता है कि इसके हेड पे जो है इसके लेग्स जो है वो रहते हैं। आप, अ, जो सिफेलोपोडा ऑक्टोपस के अंदर जो हेड है उसी पे पूरी उसकी आर्म्स प्रेजेंट होती हैं। अभी मैंने आपको जो है स्क्विड, सी स्क्विड लोलिको का जो डायग्राम दिखाया उसके हेड के ऊपर ही उसकी आर्म्स दिख रही थी, वो, वो किसको, वो सिफेलोपोडा मतलब हेड के ऊपर ही उसके क्या है जो है फुट प्रेजेंट है, उसको बोलते हैं सिफेलोपोडा। एग्जाम्पल इसके तीन हैं, कौन कौन से हैं एग्जाम्पल? ऑक्टोपस, सितंबर अक्टूबर जानते हो, अच्छे से याद रखने के लिए आपको बता देता हूँ। सीपिया, इससे सितंबर से याद रह जाएगा, ऑक्टोपस अक्टूबर से याद रह जाएगा, ठीक है। और थर्ड इसका एग्जांपल है लोलिगो, स्क्विड जिसको बोला जाता है, ठीक है।
ये तीनों ही एग्जाम्पल आपको इसके याद रखने हैं, ठीक है। सिपिया, ऑक्टोपस एंड लोलिगो आपके सिलेबस के अंदर है, तीनों ही एनसीईआरटी के अंदर दिए हुए हैं, सिफेलोपोडा के हैं, close type of circulatory system इनके अंदर देखने को मिलता है। नेक्स्ट रेस्पिरेशन जो होता है इसके अंदर feather like gills, feather like gills, कुछ एक मेंबर्स के अंदर जो है, अ, टीनीडिया भी देखने को मिलते हैं। टीनीडिया, टीनीडिया से एज सच आपको जो है कंफ्यूज नहीं होना है, आप तो फेदर लाइक गिल्स के साथ जो है जा सकते हैं। कंप्लीट जिसके अंदर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट देखने को मिलता है, complete digestive tract, intracellular digestion, sorry extracellular digestion, ये आपको अच्छे से पूरा कवर करना है, ठीक है। नर्वस सिस्टम की बात करते हैं तो वही नर्व रिंग इनके अंदर देखने को मिलता है। नर्व रिंग ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है और पूरा कंप्लीट वेंट्रल साइड के अंदर नर्वस सिस्टम मैंने आपको एनालाइज भी करवा दिया। वेंट्रल साइड के अंदर टू नर्व कोड जो होती है यहाँ पे प्रेजेंट होती है। अब लास्ट एंड फाइनल रह जाते हैं इसके अंदर एग्जाम्पल्स। लास्ट एंड फाइनल जो आपको इसके अंदर पढ़ने हैं वो पढ़ने हैं एग्जाम्पल्स। उन एग्जाम्पल्स को आप अच्छे से एनालाइज करें, क्या है एग्जाम्पल्स। लाइक अगर मैं बात करता हूँ एग्जाम्पल्स के अंदर, एक एग्जाम्पल सबसे पहले मैं बताता हूँ, नियोपिलाइना। नियोपिलाइना, नियोपिलाइना जो इसका एक मेंबर है, नियोपिलाइना, ये कनेक्टिंग लिंक है। क्या है? Connecting link in between Annelida, Annelida and Mollusca, Annelida and Mollusca. किन किन के बीच में? एनिलिडा और Mollusca. आर्थ्रोपोडा है ही नहीं इसमें, कुछ करेक्टर्स जो है एनिलिड के भी हैं और Mollusca के भी इसके अंदर करेक्टर है जो आउटर शेल आपको देखने को मिल रहा है। इसी वजह से इसको एनिलिडा और एनिलिडा और आपके Mollusca का कनेक्टिंग लिंक माना जाता है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, Annelida and Mollusca, not Arthropoda. Annelida and Mollusca, Neopilina सबसे पहली क्लास है, सबसे पहली क्लास जो इसके अंदर देखने, देखने को मिलती है मोनोप्लेकोफोरा। क्या बोलते हैं? मोनोप्लेकोफोरा। मैं आपको बताना नहीं चाहता हूं क्योंकि इसके अंदर नंबर ऑफ क्लासेस है, Monoplacophora, Biplacophora, Polyplacophora, Gastropoda, Bivalvia, Cephalopoda, number of classes इसके अंदर है, आपके सिलेबस के अंदर नहीं है। सिर्फ एग्जाम्पल बेस्ड क्लासेस को आप याद रखें फॉर मोलस्क। इससे पहले मैंने आपको क्लासेस बहुत अच्छे से डिफाइन किए, इसके बाद अब आपको जो है इनवर्टिब्रेट की क्लासेस नहीं पढ़नी है। इनवर्टिब्रेट की क्लासेस जो मेंबर है उसकी क्लास आप देख लें, एनसीईआरटी के अंदर जो मेंबर दिया उसके अलावा एक्स्ट्रा के अंदर क्लासेस याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नंबर ऑफ क्लासेस हैं, फिर बाद में बैठ करके आप कंफ्यूज होंगे, तो ज्यादा बेटर है कि उतना ही याद रखें जो आपके सिलेबस में है। देखें आप, नियोप्लाइना आपको बता दिया है। फिर further second number Chaetopleura, Chaetopleura chiton जो है आपको अच्छे से देखना है, काइटन। फिर फर्दर उसके बाद डेंटेलियम, डेंटेलियम टस्क शेल जिसको बोलते हैं, टस्क शेल। फिर फर्दर पिंकटाडा, जो रियलिटी के अंदर पर्ल जो आपको मिलते हैं, इसको बोलते हैं पर्ल ऑयस्टर, क्या बोला जाता है? पर्ल ऑयस्टर, ठीक है। फिर फर्दर जो आपको एनालाइज करना है ऑक्टोपस, क्या बोला जाता है इसको? Devil fish, which is not a fish, fish नहीं है ये। फिर फर्दर अगर बात करते हैं सी स्क्विड, लोलिगो। इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स जो हैं वो मैं सारे यहाँ पे लिख दिए हैं। सिपिया, क्या बोलते हैं इसको? कटल फिश, क्या बोला जाता है इसको? कटल फिश। और भी मिल जाएंगे, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, ऐसा नहीं है कि और एग्जाम्पल्स नहीं है। Unio, most important example, Unio Bivalvia class का मेंबर है यूनियो। पाइला गैस्ट्रोपोडा का मेंबर है, बाइवेल्विया क्लास है इसकी, इसकी क्लास क्या है? गैस्ट्रोपोडा। तो ये सारे एग्जाम्पल जो आपको अच्छे से याद रखना है। एप्पल स्नेल बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? अब आता है ये बात लार्वा की। यूनियो का लार्वा होता है ग्लोचिडियम लार्वा, अच्छे से याद रखना है। अभी लास्ट फाइव सेवन ईयर्स के अंदर नहीं पूछा, उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और पूछा जाता था यूनियो का लार्वा क्या, ग्लोचिडियम लार्वा। पाइला का लार्वा वेलिजर लार्वा। पाइला के अंदर कौन सा लार्वा देखने को मिलता है? वेलिजर लार्वा। मतलब लार्वा प्रेजेंट है तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होगा ही होगा। फर्टिलाइजेशन के अंदर एक्सटर्नल इंटरनल मोस्ट ऑफ जितने भी हैं, मैक्सिमम जितने भी मेंबर है सभी के अंदर एक्सटर्नल टाइप ऑफ फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है विद इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, क्योंकि लार्वल स्टेजेस प्रेजेंट है। एप्पल स्नेल के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है? Veliger larva, glochidium larva in Unio. And number of larva जो आपको अच्छे से देखने हैं, आप देखें वन बाय वन, ये पूरा कंप्लीट लार्वा के रिगार्डिंग आपको अच्छे से पता होना चाहिए। आपसे ये जितने भी कंप्लीट लार्वा हैं हर एक क्लासेस के अंदर जो है डिफाइन किए हुए हैं, किस किस क्लास के अंदर कौन कौन फर्दर कौन किस किस फाइला के अंदर कौन कौन से आपको लार्वाज देखने को मिलेंगे, और इन लार्वा को याद रखना है, इसको आपको नोट डाउन भी करना है और बहुत अच्छे से बार बार इसको रिवाइज करेंगे तब जाकर के ये लार्वा याद होंगे, अदरवाइज ये लार्वा याद होने वाले नहीं हैं। ये सारे कंप्लीट लार्वा जो हैं आपको अच्छे से याद होने चाहिए हर एक क्लासेस के अंदर। अब आप लार्वा जहाँ पे याद रख रहे हैं तो आपको पता होगा कि देखें लास्ट के अंदर रेप्टाइल्स, या फिर मैं बात करता हूँ फिशेज, रेप्टाइल्स, फिर फर्दर बर्ड्स और मैमल्स, यहाँ पे आपको कोई लार्वा देखने को नहीं मिल रहा है। सिफेलोकॉर्डेटा के अंदर आपको कोई लार्वा देखने को नहीं मिल रहा है, मतलब ये कैसे, कैसे फाइला हैं, ये इन फाइला के अंदर आपको डायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। उसके अलावा जितने भी हैं उनके अंदर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऐसा भी हो सकता है और इनडायरेक्ट प्रॉपर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट भी हो सकता है। तो आप देखें पूरे कंप्लीट सर्कल के अंदर आपको एनालाइज हो रहा होगा। सिफेलोकॉर्डेटा, फिशेज जो हैं, फिर फर्दर रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, मैमल्स, इनके अंदर किसी तरीके से कोई लार्वल स्टेजेस नहीं है, मीनिंग इनके अंदर डेवलपमेंट कैसा होगा, इनके अंदर डेवलपमेंट डायरेक्ट डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो ये सारे point regarding to your लार्वा जो है वन बाय वन अच्छे से क्लियर हो जाने चाहिए। आई थिंक पूरा कंप्लीट आपको Mollusca समझ आया होगा, जिसके अंदर क्लासेस मैंने आपको नहीं बताई है। अगर आपको याद रखना है तो मोनोप्लेकोफोरा फॉर नियोपिलाइन आपको याद रखना है। फिर फर्दर ए प्लेकोफोरा का एग्जाम्पल वैसे इसके अंदर बता देता हूँ कि मैंने जो लार्वा आपको बताए हैं लाइक वेलिजर लार्वा पाइला का, ग्लोचिडियम लार्वा जो आपका यूनियो का, अगर प्रॉपर आपसे पूछे कि पूरी क्लास, पूरे जितने भी आपके इनकी क्लासेस हैं उनके अंदर एक कॉमन लार्वा का नाम बता दो। जैसे कॉमन लार्वा आपको मैंने एनिलिड्स के अंदर बताया था ट्रोकोफोर, यहाँ पर भी कैसा लार्वा होता है, ट्रोकोफोर। कैसा लार्वा होता है, trochophore. No doubt morphological and anatomical internal इनकी स्ट्रक्चर देखेंगे वो डिफरेंट होती है, बट लार्वा का नेम सेम है, ट्रोकोफोर वहां भी होता है, ट्रोकोफोर यहाँ भी होता है। तो आप अच्छे से याद रख लें, लार्वा जो है वो आपको याद होने चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन जनरली पूछे जाते हैं, मैच द कॉलम जनरली आ जाते हैं आपके। तो वन बाय वन पूरे कंप्लीट लार्वा आपने अच्छे से देखे तो आई थिंक आपको ये पूरा कंप्लीट क्लियर हुआ होगा <clears throat> Mollusca. नेक्स्ट जो आप अपने अंदर अपने जो है इसके अंदर प्रोसीड करेंगे वो है इकाइनोडर्मेट्स और हेमिकोडेट्स। इसके लास्ट जो आपके जो फाइला रहते हैं इनवर्टिब्रेट्स के, ये सारे फाइला जो है नेक्स्ट क्लास के अंदर में डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, ओके, थैंक यू।